हरियाणा Employees Welfare Association ने ऐलान किया है कि अगर कल मंत्रिमंडल की बैठक में निजी सचिवों को अवर सचिव और सचिव के पद के नियमों में बदलाव किया गया तो वो खट्टर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल देंगे। इस समय मेरे साथ हैं हरियाणा Employees Welfare Association के अध्यक्ष भगत सिंह श्योकंद। इनसे जानते हैं कि वो ऐसा ऐलान क्यों कर रहे हैं। जी श्योकंद जी,
हमारे एफसीआर ऑफिस में निजी सचिवों को सचिव के पद पर पदोन्नति करने के नियम बनाए जा रहे हैं, जिसमें निजी सचिवों को सचिव के पद पर पदोन्नति दी जा रही है और निजी सचिवों को अवर सचिव के पद पर पदोन्नति दी जा रही है, जो कि बहुत ही गलत किया जा रहा है। 80 परसेंट क्लरिकल स्टाफ के साथ धोखा किया जा रहा है और हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय और सभी मंत्रीगणों से, मंत्रिमंडल हमारी हरियाणा सरकार से अपील करते हैं कि ऐसा एजेंडा पास न किया जाए और चीफ सेक्रेटरी पैटर्न पर चीफ से मुख्य सचिव कार्यालय के जैसे वहाँ सचिव के पद के लिए जो नियम है उसी तरीके से बनाया जाए, चीफ सेक्रेटरी पैटर्न पर बनाया जाए। यदि सरकार ने हमारी ये मांग अपील नहीं मानी तो हम हरियाणा सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे।
श्योकंद जी, आप मांग कर रहे हैं कि अलग कैडर बनाया जाए, हाँ किस लिए मांग कर रहे हो आप?
क्योंकि चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में अलग कैडर है, पीओ और पीएस का अलग कैडर है। जो प्राइवेट सेक्रेटरी है नहीं, पीओ प्राइवेट सेक्रेटरी वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, अपनी मनमानी करके पदोन्नति ले रहे हैं। इसलिए हम हरियाणा सरकार से मांग करते हैं कि इनका अलग ही कैडर किया जाए और चीफ सेक्रेटरी पैटर्न पर सचिव के पद के लिए जो नियम बनाए जा रहे हैं उनको चीफ सेक्रेटरी पैटर्न पर बनाए जाएं।
ये थे मेरे साथ हरियाणा Employees Welfare Association के अध्यक्ष भगत सिंह श्योकंद। इन्होंने खट्टर सरकार को चेतावनी दी है कि अगर कल मंत्रिमंडल की बैठक में निजी सचिवों को अवर सचिव और सचिव के पद के नियमों में बदलाव किया गया तो एम्प्लॉइज सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल देंगे। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी मांग की है कि क्लैरिकल स्टाफ और प्राइवेट सेक्रेटरी का अलग-अलग कैडर बनाया जाए। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, Total News, चंडीगढ़।